दोस्तो जलबाजी में हमेशा नुकसान ही देखने को मिलता है ये बात इस वीडियो से अच्छी तरह समझी जा सकती है वीडियो में दिखाया जाता है कि सैक्डो की तादाद में जेबरा एक नदी को पार कर रहे होते हैं बहुत जलदी ये नदी खून से लाल होने वाली है क्योंकि बड़े-बड़े मगरमच भी इनी के पास होते हैं ये जेबरा भी जानते हैं कि पानी में मगरमच से उनको खत्रा है लेकिन किसी भी तरह उस पार जाने की जिद भी इनके अंदर देखी जा सकती है काफी देर तक जेबरा एक एक करके नदी पार करते रहते हैं इदर मगरमच भी बिलकुल सांती से धीरे-दीर इनके पास आ रहे होते हैं जेबरा की तादाद बहुत जादा होती है और इसी बाद का फाइदा ये मगरमच उठाते हैं वो जल्बाजी ना करके बिल्कुल आराम से सिकार करते हैं पहले तो वो काफी जैबरा को जाने देते हैं फिर वो एक्टिव मोड पर आ जाते हैं और ये जैबरा इनकी बली पर चड़ जाता है और मगर मजबूरी तरह से पहले इसका जबडा फारते हैं और बाद में पानी में जैबरा को डुबोने लगते हैं ताकि दम गुटने से जैबरा मर जाए अगर जैबरा जलबाजी ना करके आराम से नदी पार करता तो सायद आज ये जिन्दा होता